तो गाइज़ आज की वीडियो को हमारा क्वेश्चन है प्रैक्टिस पेपर से प्रैक्टिस क्वेश्चन से जो cbse द्वारा रिलीज़ किया गया है। क्वेश्चन नंबर हमारा ये I think 23 या 24 है। एंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the smallest pair of four digit number such that the difference between them is 303, यानी कि दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो 303 का है और उनका जो hcf है यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो 101 है। तो शो योर स्टेप्स। तो कैसे हम फाइंड करेंगे smallest pair of four digit number जिनका डिफरेंस 303 है और hcf हमारा 101 है। तो hcf हमारा 101 है, यानी कि जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो दोनों नंबर्स का वो 101 है। तो हम क्या करेंगे, इसमें लेट करेंगे टू पेयर्स, स्मॉल पेयर क्या मान लेते हैं हम, क्या पेयर्स है वो, क्योंकि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वन हंड्रेड, हंड्रेड वन, तो 101 का तो मल्टीपल होगा, ठीक है, यानी कि और उसमें अगर हम x और y जोड़ दे तो सपोज़ ये दो हमारे पेयर्स है, क्योंकि, अ, 101 का मल्टीपल होगा वो, यानी कि ये x है और ये y है, मल्टीपल होगा ना वो, यानी कि 101 का मल्टीपल होगा क्योंकि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 101 है। दोनों का जो कॉमन फैक्टर होगा हाईएस्ट कॉमन वो 101 होगा, उसके हिसाब से मैंने लेट किया है। तो जो ये x और y होंगे ये क्या होंगे इस केस में, को प्राइम्स। को प्राइम्स क्या होते हैं, जिनके कॉमन फैक्टर्स ओनली वन होता है, क्योंकि अगर कॉमन फैक्टर कुछ वन से एक्स्ट्रा आ गया, कुछ और दूसरा आ गया, तो इनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो चेंज हो सकता है, वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते इस केस में, ठीक है। तो इसलिए हमें लेट करना होगा कि जो ये हमारा ये मल्टीपल, ये जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं एक्स वाई को, ये हमारे को प्राइम्स नंबर है, क्योंकि हमें शो करना है कि हम समझ रहे हैं कंसेप्ट को नहीं कर समझ रहे हैं, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस, तो यानी कि अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा one hundred one x one hundred one Y. अब बोल रहा है कि दोनों का डिफरेंस हमारा 303 है, तो one hundred x minus one hundred one Y का जो डिफरेंस है वो 303 है। तो मैं इसमें से 101 को कॉमन ले लूँगा, तो x minus y equal to क्या आ जाएगा हमारा 303। तो x minus y equal to क्या आ जाएगा हमारा 303 अपॉन में 101, कट जाएगा ये 3 बार में, तो यानी कि x minus y equal to आ गया 3, ठीक है। अब यहाँ समझना गाइस, क्योंकि अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 3 है, यानी कि x और y का जो डिफरेंस है वो 3 है, तो जो x की वैल्यू होगी वो पॉसिबल वैल्यू क्या होगी, एक्स और वाई की जो वैल्यू होगी वो कम से कम नाइन से तो ज़्यादा होगी। अब क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि अगर नाइन अगर नाइन या नाइन से कम होगी, नाइन या नाइन से कम होगी, अगर सपोज़ मैंने यहाँ नाइन पुट कर दिया तो ये नाइन हंड्रेड वन हो जाएगा, तो फोर डिजिट तो रहेगा ही नहीं। और अगर मैं यहाँ एट पुट कर देता हूँ, मल्टीप्लाई करता हूँ तो एट हंड्रेड वन हो जाएगा, एट हंड्रेड एट हो जाएगा, ये भी फोर डिजिट का नहीं होगा, यानी कि कम से कम यहाँ हमें टेन तो चाहिए। तो अगर मैं y इक्वल टू यहाँ टेन पुट करता हूँ तो x कितना हो जाएगा मेरा, x मेरा थर्टीन हो जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम थर्टीन से, क्योंकि हमें स्मॉलेस्ट चाहिए तो स्मॉलेस्ट से स्टार्ट करेंगे। तो अगर मैं y, क्योंकि इसमें डिफरेंस है हमारा x माइनस वाई का, यानी कि y छोटा है x बड़ा है, ठीक है, तो यानी कि x y में अगर टेन पुट करता हूँ तो आ, हमारा x थर्टीन होगा। ठीक है, तो अगर हम इसे वेरीफाई करने की कोशिश करें, इफ़ यानी कि if y equal to ten तो x इक्वल टू थर्टीन होगा, और ये कंडीशन तो ट्रू, ये तो मतलब ये तो मस्ट है, यानी कि x और y की वैल्यू कम से कम नाइन से तो बड़ी होनी चाहिए। तो अगर मैं x की वैल्यू यहाँ थर्टीन रखता हूँ, x की वैल्यू यहाँ मैं थर्टीन रखता हूँ, यानी कि थर्टीन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये हो जाएगा हमारा थर्टीन हंड्रेड थर्टीन थर्टीन, ठीक है। और वहीं अगर इससे इस, इसको टेन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये आएगा हमारा टेन हंड्रेड टेन। ठीक है, ये दो हमारे स्मॉलेस्ट पेयर निकलेंगे। अगर आप इसे सब्ट्रैक्ट करके देखेंगे तो सब्ट्रैक्ट करने पे हमारा थ्री हंड्रेड थ्री आएगा, और हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर है इसके वन जीरो वन होंगे। मल्टीप्लाई करके देख लो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स हमारे यही होंगे वन जीरो वन। तो यानी कि जो हमारे स्मॉलेस्ट पॉसिबल पेयर होंगे जिनका difference three hundred three and highest common factor one zero one होगा, वो thirteen thirteen and ten ten होगा। Fine, hope you like it, hope hope you understood. So इसे आपको ऐसे शो करके दिखाना पड़ेंगे अपने स्टेप्स ऐसे क्वेश्चंस के, तो होप यू अंडरस्टूड. सो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको इसे ऐसे डील करना होगा। Got it? If you have question you can ask me in comment section. Till then bye bye.